जाहिंद इस वीडियो में आमसल्प करेंगे क्लास एट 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 मैट्स नीव कोर्स एक्सरसाइज फैक्ट प्रेंट वन तो यह चप्टर फाइब स्क्वार्स एंड स्क्वार्स पर है देखे पुराने NCRT बुक्स में यह चप्टर शिक्स नंबर में था क्वेशन लगबख सेम है ठीक है तो वन नंबर क्वेशन देखे वाट विल बी इनिट डिजिट अब दी स्क्वायर अब दी फॉलेंग नंबर इन सब नंबर्स को स्क्वायर करना के बाद इनिट डिजिट दीट में क्या है तो दी कि पहला नंबर्व नंबर्विट्ट्ट्वान है एक वान है ना क्या हम 81 को स्क्वायर करें इसके बाद पता लगाए कि उनिट प्लेइस में क्या है देखे यह तोड़ा सा टाम कॉंजूमिल प्रोसेस है तो शॉर्टकाट एक चीज हम कर सकते है यह तो यानि की 1 की square 1 है यहाँ रेकट में लेकिना unit digit is 1 ठीक है तो मतलब क्या है यह जो 81 है न इसको square करने के बाद इस square number की unit digit 1 होगी शिरिफ 81 नहीं जितने भी बड़ा नंबर होगी जितना बड़ा नंबर होगी अगर unit place में 1 है तो इसको square करने के बाद unit place में वही 1 आएगे तो आप sentence ऐसे ही लिखना आप टू नंबर में दिखिए वह नंबर क्या है 272 आचा तो लास्ट में 2 है ना तो 2 को पहले square करिए 2 x 2 is equal to 4 unit digit क्या रही है 4 आ रहे है तो the unit digit of the square of 272 is 4 है इजी 4 इजी आचा नेच्स त्री नंबर आप दिखिए नंबर क्या 799 है 799 है तो unit digit 9 है 9 को square करिए 9 into 9 is equal to 99081 तो unit digit क्या रही है यहां unit digit 1 है तो the unit digit of the square of 990 799 799 is 1 इसी है वैसे ही बाके सब सब्सक्राइब कर सकते हैं आप नेच्स्ट फोन नंबर क्या है 3853 3853 तो unit digit 3 है तो 3 को square करिए 3 into 3 is equal to 9 है तो यहां unit digit क्या रही है 9 आ रही है तो 3853 तो यहां 3853 is 3300 9 नेच्स्ट फाइब नंबर देखिए 1234 1234 है तो unit digit 4 है तो 4 को square करिए तो 44016 है unit digit क्या है 6 है है 6 है तो 1234 is 6 इजी बहुत इजी है अब नेच्स नंबर देखिया है 26387 26387 तो unit digit 7 है तो 7 को square करिए 7 into 7 is equal to 49 unit digit क्या रही 9 है तो यहां भी unit digit 9 है तो नंबर क्या है 26387 26387 इजी है बहुत इसी है नेच्स्ट क्या है 7 नंबर 5269 8 है यहां नंबर कितने बड़ा है यह देखने ही जरूरत नहीं लाश्ट इन डिजिट क्या है 8 है तो 8 into 8 is equal to 64 इन डिजिट 4 है तो यहां भी 4 आएगे इसके square करना कवाद इन डिजिट 4 आएगे नंबर क्या है 5269 5269 8 कितनी इजी है कितनी इजी है नेक्स्ट आप 8 नंबर क्या है 99880 99880 है तो इसकी इन डिजिट 0 है ना तो दिखिए 0 को square करिए वही 0 है यानि कि इसकी square में करें इन डिजिट चेंट इसके सनफनी इन डिजिट आफडिए यह लाइन आन अ लेक्ट आ लिके तिória कि कि का क्या है इसकी इजी नेक्स्ट नाइन नमबर देखिया नमबर क्या है वानटू सेवें नाइन जीक्स तो सिक्स इंटू सिक्स इसे एकल टू तार्टे शिक्स उनिदीट क्या है तो वान टू सेवें नायन इस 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 है बहुत इसी है नेच्स्ट आप 10 नमबर रखिए है 555555 है तो इनिट इजिट 5 है तो 5 इंटू 5 इस इगल टू टू 25 है इन डिजिट क्या रहे है यहां भी 5 आएगे ठीक है इसके स्क्वाइर के इनिट में 5 आएगे 5, 5, 5, 5, 5, 5 है कितने इसी है बहाई आप नेक्स्ट टून नमबर कॉस्टन देखे इन नमबर्स आर अव्विसली नाट पर्फेट स्क्वाइब रखिए इन नमबर्स पर्फेक्वेट्स नहीं है तो क्यों नहीं है इस रिजिन को लिखना तो एक चीज देखे लाएगे 1 square is equal to 1, 2 square is equal to 4, 3 square is equal to 9, 4 square is equal to 16, 5 square is equal to 25, 6 square is equal to 36, 7 square is equal to 49, 8 square is equal to 64, 9 square is equal to 81, 10 square is equal to 100. तो एक चीज द्यान से देखिए इन सब नंबर्स क्या है वान से लाष़ टैंत अगे इनकी स्क्वाइर्स है तो देखिए किसी भी नंबर हो जितने बड़े नंबर हो इनकी युणीट प्लेश में 0 से लाष़ नाइन तो इन डिजिट्स तो होंगे ना डिजिट्स जो भी इन सब डिजिट से आएंगे इनके अलाव एक भी डिजिट नहीं आएगे वान की केस में तो इनिट डिजिट में वान है कीश में इनिट दिदीट फुर केस में इनिट 5 है विदद 4 की केस में इनिट 6 और रही है और है, पर केस केस समें को दिदा, 1 टीर में है द्सक्षाव men 7 ह इतो ही बाक지 क्वेंट प्लेश में 9 है फॉर, 9 है तो ही हिनिट पीस में प्लेश में, पर कहले कि यह नि formally हैँ मैं एक जिरो हे किस्क्कु एर ten दो चैन जरो जाएन के डिबू दरिखने में तो यहां से पता लगा सकते हैं कि वह भी यहां तो क्पून नम्बर के निक प्रेस में 3 नहीं आ रहें, इसके बाद देखिये, 7 नहीं आ रहे, 8 भी नहीं आ रहे, और देखिये, What numbers of zeros नहीं आ रहे हैं, मतलınt 0 1 बार, 3 बार, 5 बार, 7 बार What times 0 नहीं आ रहे हैं? ठिके, तो यहां पहने हैं यह रिजण रिख सकते हैं कि we know that if any number ends with 2, 3, 7, 8 or any odd numbers of 0s, it cannot be a perfect square. पहला लाइन लिखना. तो ये लिखना, we know any number ending with 2, 3, 7, 8 or any odd numbers of 0s cannot be a perfect square. ये परफेक्ट अंसर है, हाँ, अगर आप इसको और भी तोलो सा शॉटकाट कर सकते हैं, तो जस्ट यहां से यहां लिखने पढ़ेगी, इससे और शॉट्ट आप नहीं कर सकते हैं, अगर करें, तो आपको मार्च्स भी मिलेंगे, मैक्सिमाम शॉट्स इतने दे कर सकते हैं, अच्छा, ठीक है, तो यह मैंने आपकी कॉंसप्ट के लिए लिखाई, यह जो पहने की तीन लाइन है, यह रिजन है, और यह भी रिजन है, लेकिन इसके साथ यह रिजन अटस्ट है, तो यहां उल्लेड कहके राखा कि, अब्यस्ति नॉट परफेक्ट स्क्वेर्स, इन रखिएगा, अगर आप शटकर करना चाहिए, तो यहां से यहां तक लिखना, पूरा पूरा लिखने चाहिए, ठीक है, यह तो वान नंबर है, कोपी कर लेना वाई, अच्छा, नेक्स्ट फू नंबर देखिए, क्या है वो नंबर, तो लास्ट में त्री आ रहे हैं, तो द नंबर के लिए सेम है, तो चेंज होगी, यहां सिरिफ नंबर, नंबर चेंज होगी, 23453, 23453, here's the 10th with 3, just यहां तो मतलब क्या है, यह जो फॉर्मेट है, सेम सेम रह जाएंगा सब की केस में, यहां नंबर है, वही लिखना, और यहां इसके आखिर में जो है, इसको लिखन बस बाकिस सब की सब से में आप वीडियो को पर्स करके कोपी करिए तो जस्ट यहां सब नाइन टू एट और यहां एट लिक देना बहुत इसी लगा बहुत इसी लगा बहुत इसी लगा नेक्स्ट अप फोर नमबर देखिए पास्टू है टू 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 है तो यहां लास्ट में टू आर यह ना टू भी नहीं आ सकती ना देखिए तो बीने आ सकते कितने इसी है नेक्स्ट के फाइब नमबर 64000 देखिए 64000 देखिए यहां यहां जास्ट ट्री जिरो लिखिए है मतलब थीन जरो यह वाट नमबर सी जरो रहना देखिए ओ अवर यह नमबर सीडू टू यह तीन जरो है वाट नमबर सीडू तो इसलिए यह पास्ट स्काएर नहीं है है नेक्स आप इंड सेंड तो रिएगकं उआ नाइंड टू तो यहां जास्ट केंड सुथ है कि इंसिन प्थेश्ए है नेस्ट 7 नममर्स दिंस थिकिये पाल डू-टू-टू-टू-ठर Europe लास्ट मी त्ीन जिरओ है tutorial उज्द जिरो जिरू और यहां होगी आइजिट एट जूर्थ ट्रीजिरो या फिर वरड नमब्प फिर टिक है आप डू बाइच्ट एट नमम्बर देखिए भाई एट नमम्बर क्या है 5450 50 लास्ट में सिंगल जिरो आ रहे है फाइब जीरो फाइब जीरो फाइब जीरो लास्ट में ओन जिरो है या फिर और नमबर ऑप जिरो तो यह है बाई कितनी इजी है है। आप नेट दोकर फिरम भर किल बाइब ओर नमबर से इनमें कुंपन सी नमबर की स्क्वायर ऑफ और होंगे तो हमें पताई की जो नंबर ऑड है इसकी इंब और है यहां देकिए वाड है तो इसकी स्क्वायर वान एड होड आ रहे हैं 3 odd है इसकी square 9 odd आरे है तो ऐसे जो number odd है इसकी square odd है और जो number even है इसकी square भी even है तो ऐसे लिखना है we know the square of an odd number is odd therefore this square of one number 431 and three number भी दिखी odd है त्री नमबर 7779 odd मैं आप देखिए four number observe the following pattern and supply the missing digits तो यह देखिए बहुत interesting question है बहुत interesting question है इस type की problem maths olympiards या और भी बहुत सारे competitive exams में आ सकती है ठीक है यहां correct option देगा आपको correct option चोज़ करना ठीक है तो देखिए यह pattern देखिए 11 square 121 101 square 10201 है अच्छा one thousand one square is equal to one zero zero two zero zero one है देखिए यहां 11 की square में one के बाट two आ रहे है फिर से one आ रहे है लेकिन अगर 11 के बीच एक जिरो आया यहां समझ सकते हैं it happens is simple बाशोड़ा में वान ओर वान के बीच एक जिरो हे वान आद душ सेम सब में देखिए वान डू सेम है सके लेकिन अर टू के बीच की पताद आदा कर रहे हैं तो की 1 है तो यहाँ 1 dollar 2 के बीच डूनु साइड में एक एक गया देंके 200 है तो Hmm 2012 दोना में आरे है यहाँ 30 है तो यहाँ भी में 30 आने चाहिए 250 और यहाँ भी बीच में 30 आने चाहिए एक 2 तीन है Finger geek आँ पाच्छा यहां देखिया कि आ यहां की कितनी जिद्Щ developed into तो पहला 1 इसके बाद छे-0 है. स्क्वाइब एगल टो वान टो वन टो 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 लॉल बाइं तो यहां कि यहां देखिए बीछ में एक जिरो है तो 3 तो जाएगे 1 2 3 और यह के बीच में 0 है यहां देखे इसके केस में क्या होगी 1 2 3 3 0 है लेकिन ऐसा रहे है कि 2 1 के वीच तीन जरो टूटल है ऐसा नहीं और 2 1 के बीच 1 x 0 है तो यहां 1 होगी यहां तूड़ा गैप रखना 2 3 है यहां 3 0 है तो 4 तो जाएगे 4 है फिर इन सब को repeat करना है इस गेप देखें फिर 3 है इसके बाद 2 है इसके बाद 1 है आप देखिए 0 लगा देना बीच में आचा नेक्स्ट यहां देखिए 102030405 है फिर से देखिए आप डिसर्णिंग ओंडर में कम होते जा रहे हैं यहां से 12345 आ और यह नॉन जिरो दू डिजिर्स के बीच में 110 है तो यहां कौन से है देखिए 5 तो गाया ना तो यसी ही चार जिरो जोंगे बीच में कितने जिरो जोंगे फिर चार जिरुन जोंगे लोड्ट डू वान के बीच एक 10101010 त्यूंट तो यहीं तो यहाँ बहुत इस है बहुत इस है अगर यहां नेक्स्ट में और एक 1021 एक 10 में होता यहां और यहां जिरो वान यह बहुत इंटरस्टिंग क्यूस्ट्ट है यहां गैप है यहां भी एक साथी गैप है इस नम्र में यहां और यहाँ गैप है इन गैप में क्या हुगई तो दिख्ष्बू से एक एनालोजी ट्ोडना तो दिखिए-क लास्ट की नमर क्या है टू स्कोर तो next क्या है 10 कर यहां सिक्स है नेक्सस्वेन है यह्यां व्य॓ल रैस्ट 13 है सिंपल है आचा दूसरा एक दिखिया इंडिनू को इंट्र करें इससे तो आपको यह मिल जाएड़ी यहां 21 है 13 की साथन से यह काम करें तो यहां 12 भाई 21 से कम तो यहां 20 स्क्वायर होगी यह क्या है 20 स्क्वायर आप देखे 20 की नंबर है तो कैसे देखिया यहां 20 की नंबर डूंड़ा ना तो यहां देखे स्क्वायर तो यहां क्या है 31 है तो मतलब फाइब फाइब यहां देखे क्या होगा इन दून में बहुत सिंपल है अब यह जो यह वाला 20 की नंबर डूंड़ना यहां भी नहीं है यहां भी नहीं है तो आप एनालोजी इसकी डूंड़ना इसकी पैठान डूंड़ना तो दिखिया आप अब यह वाइब लह वाइब नुमबर विडाउट यह वाइब आदीं पाइंटिस सब्सक्राइब न हिसे रूंड़ना बोगए करना तो यह निम्मार विडाऊट एडिन पाइंटिस अब्सम्स 1-1 प्लस 3-5-7-9, तो सोब consecutive odd numbers, पहली से fast odd numbers, consecutive odd numbers के साम, तो इसकी फर्मूला क्या है, n-square है, n-square है, n-square मतलब क्या है, यहाँ कितने odd numbers है, उतनी ही square है, तो इसेगल टू एक दो तेन चार पाच तो 5 स्क्वर तो 25 है आप सब को जूड़कर 25 आयो गए 3 प्लस 1 4 प्लस 5 9 गायो सेवन 16 प्लस 9 25 सिंप्ल है यहां दोखिए कितने हैं एक दो तेन चार पाच्छे साथ 9 10 है तो 10 स्क्वार है थेंसक्राइब किया बात है है कि दो थें चार्ट पाथ चाहलों तो बैटा है नहीं अ बात है क्या पात है तो फोटी नाइन को साथ और नमस के साम में लिखना तो फोटी नाइन प्लास प्लास एलीबें प्लास तार्टिन है necks two number में दिखिया है कितने की 121 की लिवें है 121 है ना तो 11 की स्कर है 121 बाता तो 111 इस एकेर टूं एसी ग्यार्व है 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 13 plus 15 plus 17, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और भी अर भी दू है, plus 19 plus 21 है बाप नाइन नमबर कोश्चन लेकिया, हाव मेनी नमबर्स लाई बेट्वीन दी स्कॉयर्स अब दी फोलेग नमबर्स दू-दू नमबर्स देगे हैं, अचा इन दुनों की स्कॉयर्स के बीच कितने नमबर्स लाई करते हैं यहां consecutive नमबर्स हैं तो दूनों की स्कॉयर्स के बीच जो जो नमबर्स आएंगे वह सब non-perfect स्कॉयर्स होंगे तो 12 और 13 की स्क्वायर के बीच तो देखिया यह सिंपल है 12 consecutive आगर है तो श्रकाटक फॉर्मुला है 12 प्लास 13 मानस 1 है is equal to 12 प्लास 13 25 तो 25 मानस 1 is equal to 24 है मतलब इन दूनों की स्क्वायर के बीच बीट्वीन मतलब दूनों तो नहीं आएंगे दूनों पर्फेक्ट स्क्वायर है 12 स्क्वायर 144 है और 13 स्क्वायर 169 है ठीक है तो 169 और 144 के बीच स्क्वायर 24 नंबर से आप देखिए 9 मास 4 5 है 6 मास 4 2 है और में से एक 1 माइनस करना क्या तो दूनों लिमिट्स में से एक लिमिट यहां इंक्लिवड होगा है तो इसको माइनस करना सो वह भी निकल जाएगी तो 24 हो जाएगी ठीक है 24 तो देखिए पैसे इस पहले दूनों क लेंक देखिए तो यहां शॉटकार्ट क्या है 12 प्लस 13 माइनस 1 तो दूनों कोंजेग्यूटिव नंबर अगर है तो ऐसे कर सकते हैं दूनों के एड करना और इससे 1 माइनस कर दाना तो जो रिजल्ट आएगी उतनी होंगी तो आंसर तो आगे है ना आप कॉंपीट करना है कि यह सेंट्रेंस है वह सेंट्रेंस यह है कि there are 24 numbers between the squares of 12 and 13 बस ऐसे लिकिए आज आप 2 नंबर देखिए तो नबाट 25 और 26 तो दूनों के एड करना 25 प्लस 26 दूनों कुंजे करीव है ना और 1 मानस कर दोना तो 25 प्लस 26 51 है तो 51-1 is equal to 50 है तो यहां just 50 होगा ठीक है 50 है तो 25 और 26 है 25 और 26 है इसी है बहुत इसी आचा आपका भी करना वीडियो पॉस करके नेक्स त्री नंबर देखिए 99 यह है 100 तो बैटा यहां 99 प्लस 100 लिकिए मैनस वान है तो 99 प्लस 100 199 है मैनस वान इस इकल टो 198 है ठीक है तो मतलग 198 नंबर बीटूइन दीं स्कॉर्स ऑब 99 एंड 100 क्या बात तो यह वीडियो अगर पसंद आ है तो एक लाइक करना आपके साह दस्तु के साथ इस वीडियो को शेयर करतें आँ आपने आपने अभी तक ह हमारो चनल सब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब करना तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जोई हैं बेन बन